हीलो फ्रेंड्स वेलकम् टू बैक मार्य न्यू ब्लोक्ज ड्नियू रेस्पी गोड़ा आप सब कैसे हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे बहुत ही भगवान की के पास बहुत ही अच्छे होंगे हम लोग भी बहुत ही अच्छे हैं तो आज में क्या बनाने जा रही हूं वह आप लोग को तो पता चली ही गया होगा तो मैं आज बना रही हूं चना मसला तो आप लोग मेरे विडियो में कंटिन्यू बने तो आज में बना रही हूं चना मसला उसके लिए आपको क्या करना है तो रात में आपको क्या करना है मतलब रात में चना को भीगो के रख देना है या फिर आप एक दो घंटा पहले भीगो के रख सकते हैं वह भी मन जाई फ्रॉफैक्ट तो मैंने रात को इचना को भीगो के रख दिया थ दीजिए चले विडियो के स्टार्ट करते हैं उसके लिए हमने कढ़ाई रखा कढ़ाई में ओई गरम होने देती है देखिए पूरा ओई गर्म हो चुका है इसका अच्छे से चलाते रहेंगे तक कि हमारी जो प्याज है मतलब ज्यादा नहीं पकाना लेकिन थोड़ी सी पका प्रवाइब ज्यादा नहीं क्योंकि चना भी फड़ाय करना ना तो चना और मसाला जब फड़ाय करेंगे जिए सब एक मतलब एक मिक्सर में आजाएगा बहुत ही अच्छा को बहुत ही अच्छा क्लर आजाएगा दुनों का स्थी मतलब फड़ाय होगा तो मैंने प्याज को अच्छे से फड़ाय करूंगी और फड़ाय करने वक्त ही आप मतलब इसमें हम नमक एड़ करते हैं आप इसमें टमाटर भी एड़ कर सकते हैं पर मुझे टमाटर अधर की सब बिल्कुल भी नहीं पसंदो और खाना भी मना है तो इसलिए मैं यह सम नहीं डालती हूं आप थोड़ी दिर चला करके मिला दूगी उसके बास मैं भरता रख दूगी यह देखिए हम ने स्वादन श्वारनमक दे दिया है को मतलब चला करके ठोड़ी दिर और आप के रख दें उससे क्या होगा मारी चना जो है अच्छे अच्छे से पक जाएगी फूल जाएं नहीं कर तो इधर उदर खड़ाई जो इसल जाती है तो मैं आप लोगों बतारी हूं बहुत ही मुश्किल से मैं वीडियो बनाती हूं पर आप लोग एक लाइक तक नहीं करते हैं प्लीज सब्सक्राइब मेरे चनल को कर दिया किजिए प्लीज बहुत ही मेंनत के बाद में बनती है एक हाथ से फोन पकरना और एक हाथ से वीडियो बनाना बहुत ही मतलब टफ काम है यह हर कोई करता पर मुझसे नहीं उपाता है खाना बनाना और फिर मोवायल भी हैंडल करना तो चलिए आप लोग को आप लोग प्लीज मेरे सपोर्ट कि यह देखिए हमने फैसलिस को उच्छे प्टाय कर लिया है इसमें हम डालेंगे धनिया और यह हमारी गडब बसला है और इसमें थोड़ी सी मिर्ची एड कर दिया हम ने और हल्दी यह सो हमने एड कर दिया इन पहले दे रखाता जो आप लोगों में दिखाई थी और इसमें हमने हर मसाला मिक्स कर दिया है और यह लाहसन मिर्स का जो हमने बारी कड़के फिसा हुआ था वह भी हमने एड़ कर दिया है तो अभी मतलब कुछ अलग दिख रही होगी आपने क्यूंकि मैंने से थोड़ी सी पानी वेड़ की है ताकि हमारा चना जो है करकरा साना बने दख करके रख देंगे फूल गैस पर रखना है क्योंकि हमारा चना जो 90 पर तीसाथ पक चुका वर्ष थोड़ी सी पकनी टैन परतिसाथ पाकिया तो यह देखे बहुत ही ज़्यादा गरम थी मैं हाट आ रही थी हाथ में मतलब लग रही थी इसकी गरम बाप तो यह देखे कि फाइली हमारी जो है चना मसला बहुत ही अच्छे से पक चुकी है और इसको हम मीडियम गैस पर अब हम इसको गैस को जो है लो फ्लेम कर देंगे और थोड़ी देर चलाएंगे जब तक हमारी ओल छोड़ना दे तो यह देखे कितनी ही अच्छी कलर फूल बनी है और खाने परेशान मतलब एक हाथ से फोन पकरना और एक हाथ से बडियो बनाना तो प्लीज अप्रोग सपोर्ट कीजिए तो यह देखे हमारी चना मसला को जो अच्छे से प्राय कर लिया है अप्रोग सपोर्ट कीजिए तो मैं अस्टेंड भी लोगी जो ता मोबाइल का स्टेंड व जो मैं आपनों को दिखा रही थी कितनी ही स्वादिष्ट बनी है और कितनी अच्छी लड़ी तो फिर इसके इसको जो है आप ऐसे भी खा सकते हैं और जिसको ऐसे ही चना मतलब मॉर्निंग में बहुत आदमी चने को खाते हैं बहुत ही ज़्यादा मतलब आप इसको नास्त बाइब ऐसे तो भाई एलिए बाइब आई